हेलो दोस्तों, मैं हूं सत्येंद्र और स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। दोस्तों, इस बात पर बिलीव करना बहुत मुश्किल हो सकता है कि कुछ वर्ष पहले घुटने पर लगने वाली मामूली सी खरोच भी मौत का कारण बन जाती थी। तब डॉक्टर अलेक्जेंडर फ्लेमिंग के लैब से अचानक 1928 में पेनिसिलिन नाम का एक antibiotic का जन्म हुआ। इसके बाद से antibiotic की मदद से ह्यूमन लाइफ स्पैन लगभग 23 साल तक आगे बढ़ गया। आज antibiotic सबसे महत्वपूर्ण और सबसे अधिक प्रिस्क्राइब की जाने वाली मेडिसिन में से एक है। बैक्टीरिया के कारण होने वाली साधारण से लेकर गंभीर बीमारियों और इन्फेक्शन के इलाज में antibiotic का इस्तेमाल किया जाता है। antibiotic को एंटीबैक्टीरियल के रूप में भी जाना जाता है। लेकिन कभी मिराकुलस मानी गई antibiotics आज इग्नोरेंस के कारण एक बड़ा खतरा बन चुका है और अगर इस खतरे पर जल्द ही रोक ना लगाई गई तो दुनिया एक बार फिर से मेडिसिन के फील्ड में डार्क एज की ओर चली जाएगी। antibiotic का अधिक यूज होने की वजह से antibiotic resistance की problem पैदा हो गई है और इसी के प्रति awareness फैलाने के मकसद से who की तरफ से हर साल 18 से 24 नवंबर के बीच वर्ल्ड antibiotic awareness week मनाया जाता है। इसकी शुरुआत 2015 में हुई थी, जिसका थीम था antibiotics संभल कर इस्तेमाल करें। तो आखिर antibiotic resistance क्या है और ये कैसे develop होता है, चलिए जानते हैं आज के विडिओ में। दोस्तों, antibiotic resistance को जानने से पहले जानते हैं कि antibiotic kya hoti hai. दोस्तों, antibiotic बैक्टीरिया के खिलाफ एक एक्टिव प्रोफिलैक्टिक सब्सटेंस है। यह बैक्टीरियल इन्फेक्शन से लड़ने के लिए सबसे महत्वपूर्ण प्रकार का एंटीबैक्टीरियल एजेंट है, जो या तो बैक्टीरिया को मार देता है या फिर हमारे सेल्स में बैक्टीरिया के ग्रोथ को रोक देता है। Antibiotic resistance उस कंडीशन को कहते हैं जब बैक्टीरिया उन दवाइयों के प्रति अडेप्ट हो जाते हैं जो उन्हें मारने के लिए बनाई गई है। इसका मतलब है कि बैक्टीरिया मरते नहीं हैं और लगातार बढ़ते जाते हैं। Antibiotic रेजिस्टेंट बैक्टीरिया के कारण होने वाले इन्फेक्शन का इलाज करना कभी-कभी काफी मुश्किल हो जाता है और कई बार तो इसका इलाज करना भी असंभव होने लगता है। ज्यादातर मामलों में antibiotic resistance के पेशेंट को मेडिकल फैसिलिटीज का सहारा लेना पड़ता है और बार-बार फॉलोअप के लिए डॉक्टर के पास जाना पड़ता है। दोस्तों, antibiotic resistance का यह मतलब नहीं है कि बॉडी antibiotic के खिलाफ रेजिस्टेंस हो गई है, बल्कि इसका मतलब यह है कि बैक्टीरिया उन antibiotic के प्रति रेजिस्टेंट हो गए हैं जो उन्हें मारने के लिए बनाई गई थी। WHO की माने तो antibiotic resistance तब होता है जब बैक्टीरिया उन्हें मारने के लिए बनाई गई दवाइयों की तरफ अपनी प्रतिक्रिया को बदल देता है। लिहाजा दुनिया भर में जिस तरह से antibiotic प्रिस्क्राइब और इस्तेमाल की जा रही है उसे तुरंत बदलाव करने की जरूरत है, क्योंकि antibiotic resistance की problem दुनिया भर में बेहद खतरनाक लेवल पर पहुंच गई है। न्यूमोनिया, टीबी, ब्लड पॉइजनिंग और ऐसे ही कई बीमारियों का इलाज बेहद मुश्किल और असंभव होता जा रहा है क्योंकि antibiotic कम असरदार होती जा रही है। दोस्तों, antibiotic resistance की तरह ही antimicrobial resistance भी होता है। इसमें माइक्रो ऑर्गेनिज्म जैसे कि बैक्टीरिया, पैरासाइट्स, वायरस और फंगी एंटीमाइक्रोबियल ड्रग्स के संपर्क में आने से चेंज हो जाते हैं। ये antimicrobial resistance develop कर लेते हैं। इन्हें सुपर बग्स कहा जाता है। इसका रिजल्ट यह होता है कि दवाइयां इन्फेक्शन पर असर नहीं करती, जिससे दूसरों को भी इन्फेक्शन फैलने का खतरा बढ़ जाता है।
antibiotic resistance की प्रॉब्लम किसी भी व्यक्ति, हेल्थ केयर प्रोफेशनल या एग्रीकल्चर इंडस्ट्री से जुड़े लोगों को जीवन में किसी भी स्टेज पर हो सकती है। antibiotic रेजिस्टेंट बैक्टीरिया से होने वाला इन्फेक्शन आपकी पूरी बॉडी को अफेक्ट कर सकता है। ये बहुत सारे सिम्टम्स का कारण बन सकते हैं, लेकिन सिर्फ कुछ सिम्टम्स को देखकर यह नहीं कहा जा सकता कि इन्फेक्शन antibiotic रेजिस्टेंट बैक्टीरिया के कारण हुआ है। इसका सबसे कॉमन सिम्टम पेशेंट पर दवा का असर नहीं होना है। साथ ही ट्रीटमेंट में स्टैंडर्ड antibiotics का उपयोग करने पर भी पेशेंट का ठीक ना होना भी इसका लक्षण है। इसीलिए यह दुनिया का सबसे खतरनाक और अर्जेंट पब्लिक हेल्थ से जुड़ी समस्या है। आइए अब ये जानते हैं कि antibiotic resistance कैसे डेवलप होता है। दोस्तों, अक्सर आपने भी सुना होगा कि आपको antibiotic का कोर्स पूरा करना चाहिए और इसकी एक बड़ी वजह भी है। दरअसल किसी भी अन्य माइक्रो ऑर्गेनिज्म की तरह ही बैक्टीरिया भी फेवरेबल कंडीशन में तेजी से ग्रो करते हैं। रिप्रोडक्शन के दौरान बैक्टीरिया के डीएनए में कई बार म्यूटेशन होता है। इनमें से कुछ म्यूटेशन नॉन इफेक्टिव होता है, जबकि कुछ फेटल होते हैं जो बैक्टीरिया में antibiotic resistance को डेवलप करता है, जो इनको मारने या इनकी ग्रोथ को कम करने के लिए ली जाती है। ये म्यूटेटेड बैक्टीरिया आगे और रिप्रोडक्शन करते हैं और इन्फेक्शन का एक ऐसा नया रूप पैदा करते हैं जिसका इलाज पहले इस्तेमाल की हुई antibiotic द्वारा मुमकिन नहीं होता। दूसरे शब्दों में कहें तो ये बैक्टीरिया उस antibiotic के लिए अपनी रेजिस्टेंस पावर को डेवलप कर चुके होते हैं। ऐसे बैक्टीरिया न सिर्फ खुद से विकसित होने वाले नए बैक्टीरिया को ये डीएनए पास करते हैं, बल्कि अपने डीएनए के कुछ हिस्से को नेबरिंग बैक्टीरिया को भी ट्रांसफर कर देते हैं। यही वजह है कि बैक्टीरिया को खत्म करने के लिए अक्सर antibiotics की हाई डोज देने की सलाह दी जाती है और साथ ही पेशेंट को भी इसका पूरा कोर्स करने को कहा जाता है। antibiotic resistance वाला अगर एक भी बैक्टीरिया जीवित रह जाता है तो वो पेशेंट के शरीर में रिप्रोडक्शन के जरिए अपनी नंबर को बढ़ा लेते हैं और उसे अधिक बीमार करने में सक्षम हो जाते हैं। दोस्तों, बैक्टीरिया में antibiotic resistance बढ़ने के पीछे तीन बड़ी वजह हो सकती है। पहला है antibiotic का मिसयूज, यानी बीमारी इस बैक्टीरिया की वजह से हुई ही ना हो और फिर भी दवा दे दी गई हो। दूसरा, इसका एक्सेसिव यूज, यानी कि बहुत हल्के इन्फेक्शन में या फिर इलाज में इसकी जरूरत ना होने पर भी antibiotic का दे देना है। और तीसरी वजह है कम डोज लेना, यानी कि इन्फेक्शन होने पर antibiotic की हल्की या कम डोज लेना। दोस्तों, एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट antibiotics का मिसयूज और ओवरडोज लेने से बढ़ता है। इसके साथ ही अगर इसकी प्रिवेंशन और कंट्रोल ठीक से ना किया जाए तो इसकी संभावना और बढ़ जाती है। इसके प्रिवेंशन के लिए WHO ने कई गाइडलाइंस जारी की है जिसमें इस प्रॉब्लम से निपटने के उपाय हैं। इसमें कुछ खास बातें ध्यान रखनी होंगी, जैसे कि WHO के मुताबिक छोटे-छोटे इन्फेक्शन के लिए antibiotic लेना बंद करना होगा। गला खराब हो, नाक बह रही हो, वायरल इन्फेक्शन हुआ हो या हल्का बुखार हो, इन सब के लिए antibiotic ना लें। डॉक्टर से संपर्क करें और कुछ और उपाय पूछें। दूसरा, किसी भी बीमारी के लिए खुद दवा ना लें, चाहे वो सिरदर्द ही क्यों ना हो। अगर आमतौर पर सिरदर्द रहता है तो डॉक्टर से सलाह लें और पूछे कि क्या दवा लेना सही होगा। तीसरा, भले ही बीमारी सही लग रही हो, लेकिन जितना डॉक्टर ने बताया उतना ही दवा लें। फीवर तीन दिन में चला गया, लेकिन डॉक्टर ने पाँच दिन की दवा लिखी हो तो पाँच दिन का कोर्स पूरा करें। चौथा, अगर antibiotic बच गई हो तो उन्हें दोबारा इस्तेमाल ना करें। एक बार डोज पूरा होने के बाद दवाओं को फेंक दें। पांचवा, हाइजीन से जुड़ी सभी आदतों का ध्यान रखें। बीमार लोगों के पास ज़्यादा ना जाएं, हाथ धोएं और खाना बनाते समय हाइजीन पर ध्यान रखें। छठा, अपने डॉक्टर या किसी केमिस्ट को दवा लेने के लिए फोर्स ना करें, वो अपने हिसाब से बेहतर दवा देगा।
एक्सपर्ट्स मानते हैं कि अगर इस तरह मेडिसिन को लेकर ध्यान नहीं दिया गया तो आने वाले समय में खतरनाक बीमारियों का इलाज बहुत मुश्किल हो जाएगा। इसमें ऑर्गन ट्रांसप्लांट, कीमोथेरेपी और यहाँ तक कि छोटी बड़ी सर्जरी में भी प्रॉब्लम हो सकती है। antibiotic के लगातार बढ़ रहे इस अंधाधुंध उपयोग से फैल रहे खतरे से बचाव के लिए नीतिगत उपायों की ओर रुख करने की आवश्यकता है। इसके लिए शुरुआत में इन दवाओं को ओवर द काउंटर बिक्री पर रोक लगाना जरूरी है। यहाँ इस बात को भी नजरअंदाज नहीं करना चाहिए कि हेल्थ सर्विस की बढ़ती कॉस्ट और awareness की कमी के मद्देनजर भारतीय बिना डॉक्टर के कंसल्ट के खुद से ही antibiotic खरीदकर इसका गलत मात्रा में सेवन कर रहे हैं। दोस्तों, antibiotic मेडिसिन के मिसयूज और ओवर यूज पर रोक लगाने की आवश्यकता है, क्योंकि अगर ये ऐसे ही जारी रहा तो भारतीयों को जल्द ही एक ऐसी स्थिति का सामना करना पड़ेगा जहां मौजूदा antibiotics उन्हें बैक्टीरियल इन्फेक्शन से बचाने में असक्षम रहेंगी। बेशक ये स्थिति आने वाले समय में एक त्रासदी बन सकती है। दोस्तों, हमें उम्मीद है कि अब आप antibiotic resistance के बारे में समझ गए होंगे। इससे बचने के लिए आपको वीडियो में बताई गई बातों को फॉलो करना चाहिए। अधिक जानकारी के लिए आप अपने डॉक्टर से संपर्क कर सकते हैं। दोस्तों, इस वीडियो को शेयर और लाइक करना ना भूलें और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें।